चलिए फ्रेंड्स, आज पपीते की एक बहुत ही टेस्टी सा recipe बनाएंगे। बहुत ही सिंपल है और बहुत ज़्यादा टेस्टी है। अगर आपने कभी भी इस recipe को ट्राई नहीं किया है तो इसे एक बार ज़रूर ट्राई करके देखें, आपको बहुत पसंद आएंगे। और इस recipe को अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलिएगा। तो चलिए recipe स्टार्ट करते हैं। और सबसे पहले हमें चाहिए कच्चा पपीता। तो पपीते की पहले हमें छिलका उतार लेना है और इसे काट लेना है। तो इस तरह से इसे काट लेंगे, इसका बीज भी निकाल दिया है और अच्छे से धोकर भी साफ़ कर लिया है। अभी हमें जो करना है इसे ग्रेट करना है। तो इसके लिए इस तरह से कद्दूकस लेंगे और इसका जो बड़ा वाला होल है इसमें से ही इसे घीस के निकाल लेंगे। तो यहाँ पर मेरे पास इस तरह की जो कद्दूकस होते हैं ऑटोमेटिक वो सब है, तो उससे काम आसानी से हो जाता है, तो मैं इसी का यूज़ कर रही हूँ। आपके पास ना हो तो आप जो रेगुलर कद्दूकस घर में यूज़ होते हैं उसी का यूज़ करें। तो इसे अच्छे से बना कर लेंगे और इसका जो लच्छा निकलेगा वो एकदम पतला पतला नहीं होना चाहिए, मतलब हल्का सा मोटा हमें चाहिए इसके लिए। तो ये देखिए, ये सारे मैंने निकाल लिए हैं और इसका लच्छा इतना मोटा हमें चाहिए। तो अभी इसे साइड में रख देंगे। दूसरी ओर कढ़ाई पे सरसों का तेल गरम कर लेंगे और फिर उसमें ऐड कर देंगे वड़ी। तो ये जो दाल से बनती है वही मैंने लिया है, सूखे दाल की डम्पलिंग्स जिसे कहते हैं। तो अभी इसे हमें फ्राई करना है जब तक कि ना इसका कलर हल्का सा लाल होने लगे, मतलब हल्का सा ब्राउन होने लगे, तब तक हमें इसे फ्राई करना है। और गैस का फ्लेम मीडियम लो रख के हमें इसे फ्राई करना है। हाई फ्लेम में इसे बनाने जाओगे तो ये जल्दी जल्दी काला पड़ जाते हैं और इसमें से जलने की बू आती है। तो इसे प्रिवेंट करने के लिए गैस का फ्लेम मीडियम लो रखें। और यहाँ पर ये फ्राई हो चुके हैं तो इसे एक छन्नी की मदद से निकाल लेंगे। और देखिए इसका कलर बिल्कुल ऐसे ही आनी चाहिए, तो अलग से निकाल के रख देंगे। फिर उसी तेल में ऐड कर देंगे कलौंजी और साथ ही साथ थोड़ी सी हल्दी पाउडर और स्वादानुसार नमक। और फिर इसमें ऐड कर देंगे घिसे हुए पपीता। तो और कोई मसाले मैंने इसमें नहीं डाला है, सिंपल सा नमक और हल्दी के साथ ही इसे बनाएंगे। तो पपीता डालने के बाद गैस का फ्लेम मीडियम हाई कर देंगे और हाई करने के बाद इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। मतलब जब तक कि हमें पपीते को मसालों के साथ मिक्स करना है नमक हल्दी के साथ, तब तक हमें गैस का फ्लेम हाई रखना है। और उसके बाद इसे हमें मीडियम लो फ्लेम पर ही छोड़ना है और बीच-बीच में हमें इसे चलाते रहना है ताकि ये तलवे पे ना लगे। अगर ये जल जाते हैं तो इसमें से जलने की बू आती है जो कि बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगते हैं। तो इसे प्रिवेंट करने के लिए बीच-बीच में इस तरह से चलाते रहना ज़रूरी होता है।
तो यहाँ पर ये देखिए हल्दी और नमक के साथ मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। अभी इसे हमें पकाना है और उसके लिए इसे ढक्कन लगा देंगे और गैस का फ्लेम मीडियम स्लो रख देंगे। और कुछ देर बाद आप देख सकते हो पपीता एकदम सॉफ्ट हो गए हैं और इसमें हल्का हल्का फ्राई होने की खुशबू भी आ रहे हैं। तो ये लगभग तैयार हो ही चुके हैं और इसका पोर्शन भी कम हो गए हैं। तो इस स्टेज में इसमें ऐड कर देंगे हरी मिर्च। मैंने यहाँ पर दो हरी मिर्च लिया है, उसे बीच में से काट के डाल दिया है। आप अपने टेस्ट के अनुसार इसमें मिर्च ऐड कर सकते हो। तो इसे डालने के बाद और एक से दो मिनट हमें पकाना है और फिर उसके बाद इसमें ऐड कर देंगे कटे हुए धनिए का पत्ता और साथ ही में डाल देंगे फ्राई की हुई वड़िया। तो अभी इसे हमें मिक्स करना है और गैस का फ्लेम मैंने ऑफ़ कर दिया है क्योंकि पपीता पूरी तरह से कुक हो चुके हैं, हमें इसे और पकाना नहीं है। और इसे अभी मिक्स कर देंगे। और ध्यान रखिएगा ये दोनों चीज़ एकदम आखिर में ही डाली जाती है। तो इसे गर्मा गर्म स्टीमिंग राइस के साथ सर्व कर दें, ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। तो इसे ज़रूर बनाइए घर पे और मुझे बताइएगा कमेंट बॉक्स में कि आज की ये recipe आपको कैसी लगी है। तो चलिए फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं एक और नई recipe के साथ। और ये recipe अच्छी लगती हो तो प्लीज़ इसे अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर दीजिए। चलिए फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं।